सो हेलो गाइस, तो Weekly Current Affairs वाले वीडियो में जून महीने के फोर्थ वाले वीक का ये आपका लास्ट वाला यानी कि सेकंड वाला पार्ट होगा। इस पार्ट के बाद आपके जून के सारे वीकली पार्ट कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और खत्म करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न डे वाला है कि अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस डे ऑफ सी फेयरर कब मनाया गया? तो आंसर होगा 25 जून को मनाया गया। और इसकी थीम क्या थी? नाविक शिपिंग के भविष्य के मूल में, यानी कि seafarers at the core of shipping's future. और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? तो समुद्री यात्रा के दौरान नाविकों के सामने आने वाले खतरों के बारे में जागरूकता पैदा करना और जनता को इनके बारे में शिक्षित करना ही इसको मनाने का मेन उद्देश्य है। आपको याद होगा एक राष्ट्रीय समुद्री दिवस भी होता है, नेशनल मैरीटाइम डे। वो कब होता है? वो 5 अप्रैल को होता है। चलिए फिर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए इंटरनेशनल मैरीटाइम डे कब होता है। फिर अगला प्रश्न है, अभी अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 27 जून को। तो सतत विकास लक्ष्यों यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के कार्यान्वयन में इन उद्योगों के योगदान को मान्यता देने के लिए ये दिन मनाया जाता है। और याद रखना, दुनिया भर के जीडीपी में एमएसएमई का योगदान 50% है। इस दिन को पहली बार हमने 2017 में मनाया था। तो एमएसएमई डे यानी कि माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, इसकी थीम क्या है? एमएसएमई 2021 समावेशी और सतत रिकवरी की कुंजी। एमएसएमई 2021 इंग्लिश में बोलेंगे तो key to an inclusive and sustainable recovery. अब आपको पता है मैं क्या क्वेश्चन पूछने वाला हूं। एमएसएमई मंत्रालय अभी किसको दे दिया गया? पहले तो नितिन गडकरी जी के पास था, अब किसको दे दिया बताओ। तो अभी मैंने एक लाइन बोली थी, दुनिया भर के जीडीपी में एमएसएमई का योगदान कितना है? 50% है। और जीडीपी हमारी लुढ़क रही है नीचे। तो इसी कारण से अब हमारा, हमारी सरकार का, पूरी दुनिया दुनिया का यही नारा है, यही अब सहारा है। कौन अब सहारा है? एमएसएमई। एमएसएमई ही अब हमारा आखिरी सहारा है, यही अब हमारा नारा है। नारा से नारायण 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 उनका नाम है, नारायण राणे, याद रहेगा ना। चलो आप एक प्रश्न का जवाब दो। अभी किस राज्य सरकार ने हथकरघा बुनकरों के लिए नेकरा सम्मान योजना शुरू की थी? तो आंसर होगा कर्नाटक ने। दो दो हजार रुपए की वित्तीय सहायता देगी कर्नाटक की सरकार। आपको याद होगा, चलिए आप ही बताइए, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंतर्गत महिलाओं को लोन देने में कौन सा राज्य टॉप पे रहा था? तो आंसर होगा तमिलनाडु। 2020 में बात कर रहे हैं हम। और वैसे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की बात करेंगे तो इसकी शुरुआत होती है 2015 में, नरेंद्र मोदी जी ने शुरुआत की थी छोटे और सूक्ष्म उद्योगों को लोन देने के लिए। इस योजना में कितना लोन दिया जा सकता है? 10 लाख रुपए तक का लोन दिया जा सकता है। याद रखना, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स बताए मैंने आपको, बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में fiercely female the Dutee Chand story नाम की बुक को किसने लिखा है? सुदीप मिश्रा ने। तो पत्रकार हैं ये सुदीप मिश्रा और इन्होंने ये बुक लिखी है जिसका नाम है fiercely female the Dutee Chand.
और इस बुक में लिंग पहचान विवाद के विस्तृत वर्णन के साथ दूती चंद की यात्रा का वर्णन है, जिसने उन्हें भारतीय खेल में एक प्रतिष्ठित व्यक्ति बना दिया। दूती चंद के बारे में बता दूं, ये भारत की पहली समलैंगिक एथलीट हैं दूती चंद। इन्होंने 2019 में इतिहास रचा था जब वे इटली के नेपल्स में वर्ल्ड यूनिवर्सियाड में 100 मीटर स्पर्धा में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय बनी थी। उड़ीसा से हैं ये। और आपको याद होगा अभी छत्तीसगढ़ की सरकार ने दूती चंद को ही वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया था। अच्छा, डींग एक्सप्रेस किसको कहते हैं? क्या दूती चंद को कहते हैं क्या? तो आंसर होगा नहीं, हिमा दास को कहते हैं, वो असम से हैं। चलिए एक प्रश्न का जवाब दीजिए, अभी किसने महिलाओं की दस हजार मीटर दौड़ का नया रिकॉर्ड बनाया? याद रखना सिफान हसन आंसर होगा। नीदरलैंड की हैं और मात्र उनतीस मिनट छह सेकंड में इन्होंने ये दौड़ पूरी की थी। बाकी नीना गुप्ता सच कहूं तो नाम की ऑटोबायोग्राफी आई है इनकी। काजल सूरी हब्बा खातून नाम की बुक को लिखा। अमिताभ घोष लिविंग माउंटेन नाम की बुक लिखी इन्होंने भी। फिर बताइए अभी हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस नेशनल स्टैटिस्टिक डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 29 जून को। तो भारत सरकार हर साल 29 जून को प्रोफेसर पीसी महालनोबिस की जयंती पर यह नेशनल स्टैटिस्टिक डे के रूप में मनाती है। तो कौन थे ये पीसी महालनोबिस, यानी कि प्रशांत चंद्र महालनोबिस, इनको भारतीय सांख्यिकी के जनक के रूप में जाना जाता है। उनका जन्म हुआ था 29 जून 1893 को कोलकाता में, इसीलिए 29 जून को हम ये दिन मनाते हैं। उन्होंने भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना भी की थी और वे स्वतंत्र भारत के पहले योजना आयोग के एक प्रमुख सदस्य थे और इन्हीं के मॉडल पर आधारित थी दूसरी पंचवर्षीय योजना जो चली थी 1956 से 1961 तक। वैसे देखो 29 जून को हम अंतर्राष्ट्रीय उष्ण कटिबंधीय दिवस इंटरनेशनल डे ऑफ ट्रॉपिक्स के रूप में भी मनाते हैं। देखो ये तो नेशनल स्टैटिस्टिक डे हो गया। आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि हम अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाते हैं, बताओ। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने Styrian Grand Prix Formula One race 2021 को जीत लिया? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन ने। मैक्स वर्स्टैपन याद रखना ये नीदरलैंड के प्लेयर हैं, मतलब नीदरलैंड के रहने वाले हैं और किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं? तो रेड बुल के ये ड्राइवर हैं। और देखो फार्मूला वन रेसेस जितनी भी अभी आपकी हो चुकी है, आठ नौ जितनी भी हो चुकी है, तो उसकी Quiz बना करके आपकी Crack EXAM एप्लीकेशन पे अपलोड कर दी जा चुकी है। और आगे जितनी भी आपकी फार्मूला वन रेसेस होती रहेंगी वो सारे क्वेश्चन ऐड कर दिए जाएंगे आपकी इस Quiz में। तो ये मत सोचना पहले पूरे साल में जितनी भी आपकी रेस है वो हो जाने दो फिर हम Quiz लगाएंगे याद करेंगे, ऐसा मत करना, ऐसी गलती मत करना, क्योंकि आप ही के फायदे के लिए अभी से इसकी Quiz को मैंने अपलोड करना स्टार्ट कर दिया है। जैसे पांच रेस हो गई तो पांच आपको मिल जाएगी, आठ रेस हो गई तो आठ ही आठ Quiz वहां पे मिल जाएंगे आपको, मतलब आठ ही आठ जो क्वेश्चन है उस Quiz में आपको मिल जाएंगे। कल हम देखेंगे टोटल दस रेस हो चुकी है तो वो दस क्वेश्चन आपको वहां पे मिल जाएंगे, तो आपके आपका रिविजन अच्छे से होता रहे। बात समझ में आ रही? जैसे भी मान लो आठ रेस हो गई, आपने Quiz लगा ली, अब हम देखेंगे कुछ दिन बाद एक और रेस होती है तो उस क्वेश्चन को भी हम उसमें ऐड कर देंगे। फिर वापस आप वहां पे Quiz लगाने जाओगे तो वो क्वेश्चन तो आपको याद होगा ही सही, पिछले जो आठ आपने करे उनका भी रिविजन हो जाएगा। तो अभी तक वो Quiz नहीं लगाई तो Quiz लगा लेना। आपकी Crack Exam application का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे मिनिस्टर्स की Quiz भी आपको मिल जाएगी जो अभी नए बने थे कैबिनेट मंत्री, और आठ नए गवर्नर बने थे उनकी भी Quiz आपको वहाँ मिल जाएगी। बाकी और भी बहुत सारी है, वो आप वहाँ जाकर के चेक कर सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए सुदीरमन कप फाइनल 2021 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो आंसर होगा फिनलैंड में। अच्छा देखो, पहला तो प्रश्न यहाँ से सीधा साधा यही बन जाता है कि ये जो सुदीरमन कप है इसका संबंध किस खेल से है? तो आंसर होगा बैडमिंटन से। तो 2021 में ये सुदीरमन कप फाइनल का आयोजन वांटा फिनलैंड में किया जाएगा। जबकि याद रखना badminton world federation world tour final ये कहां पे होंगे? ये बाली इंडोनेशिया में होंगे। एक्चुअली में ये 2021 में चाइना में होने वाले थे, पर अब ध्यान रखना सुदीरमन कप फाइनल 2021 ये कहां पे होंगे? फिनलैंड में होंगे। और B W F badminton world federation world tour final होंगे इंडोनेशिया में। और इसके अलावा याद रखना थॉमस कप और उबेर कप फाइनल 2020 ये होंगे कहां पे? डेनमार्क में। चलिए फिनलैंड की कैपिटल क्या है? हेलसिंकी है। करेंसी यूरो है। प्रधानमंत्री सना मारिन है। आप तो ये बता दो अभी जो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स आया था उसमें टॉप पे कौन सी कंट्री थी? फिनलैंड ही तो था जिसमें भारत 139 नंबर पे था। तो ये याद रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए ICC men's T twenty world cup 2021 का आयोजन ये किस देश में होगा? तो ये देखो दो जगह होंगे, यूनाइटेड अरब अमीरात और ओमान में। वैसे आपको पहले से याद होगा ये जो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप 2021 है ये भारत में होने वाले थे, लेकिन अब कहा गया कि ये यूनाइटेड अरब अमीरात और ओमान में होंगे। 17 अक्टूबर को ये स्टार्ट हो रहे हैं और ये 14 नवंबर तक चलने हैं। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप जो 2023 में होंगे वो कहाँ पे होंगे? वो तो भारत में ही होंगे। और 2023 में ही भारत किसकी अध्यक्षता कर रहा है? जी ट्वेंटी समिट की। वैसे इस साल भारत किसी की अध्यक्षता कर रहा है क्या? ब्रिक्स की अध्यक्षता कर रहा है, याद रखना। बाकी देखो यूनाइटेड अरब अमीरात से आपको याद होगा इस साल का जो आईपीएल है, जो चौदहवें नंबर का आईपीएल है, इसके जो बचे हुए मैचेस हैं वो हम कहाँ पे करा रहे हैं? यूनाइटेड अरब अमीरात में ही करा रहे हैं। और इस बार के आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर कौन है? वीवो है। पिछली बार वाला जो आईपीएल है वो भी यूनाइटेड अरब अमीरात में ही हुआ था, जिसको मुंबई इंडियंस ने जीता था। अभी अभी यूनाइटेड अरब अमीरात का गोल्डन वीजा प्राप्त करने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन बने थे? संजय दत्त बने थे। और यूनाइटेड अरब अमीरात के मंगल मिशन का नाम क्या है? होप मिशन नाम है। और होप पोर्टल ये भारत के किस राज्य ने शुरू किया था? उत्तराखंड ने। बाकी ओमान की बात करेंगे तो याद रखना, देखो ओमान से, ओमान की कैपिटल क्या होती है? मस्कट होती है। तो 2024 में F I H international hockey federation hockey five world cup पुरुषों का और महिलाओं का ये कहां पे होगा? ओमान में होगा। ये एक नया टूर्नामेंट है, याद रखना ये।
उसके अलावा ओमान से आपको याद होगा 2019 के गांधी शांति पुरस्कार के लिए ओमान के दिवंगत सुल्तान काबूस बिन अल सैद को चुना गया था। और 2021 का जो दूसरा चक्रवात है जिसका नाम था यास, जो कि बंगाल की खाड़ी में आया था, उसका नाम यास किसने रखा था? ओमान ने ही रखा था। और इस साल का जो पहला चक्रवात है उसका नाम था तोकाते, वो अरब सागर में आया था, उसका नाम म्यांमार ने रखा था, म्यांमार ने। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैंने आपको बताया, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते यानी कि international solar alliance framework agreement की पुष्टि करने वाला पहला देश बन गया है? तो आंसर होगा डेनमार्क। आपको याद होगा 2015 में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 में पेरिस समझौता हुआ था और इसी पेरिस समझौते में भारत और फ्रांस ने मिलकर के अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना की थी और स्थापना के समय कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच के देशों को इसमें शामिल किया गया था, लेकिन अब इसमें किसी भी देश को शामिल किया जा सकेगा। ये फ्रेमवर्क साइन हो चुका है। एक्चुअल में 8 जनवरी 2021 को ही international solar alliance framework agreement में संशोधन लागू हुआ था और उसके बाद अब डेनमार्क पहला देश बन गया है इसकी पुष्टि करने वाला, इसे रेक्टिफाई करने वाला। डेनमार्क वही डेनमार्क जिसकी कैपिटल कोपेनहेगन है, करेंसी क्रोन है, प्रधानमंत्री मेट्टे फ्रेडरिक्सन है। अभी याद होगा डेनमार्क एक कृत्रिम आइलैंड भी बना रहा है, आर्टिफिशियल आइलैंड बना रहा है, क्योंकि उनका मानना है कुछ सालों के बाद जो उनकी कैपिटल है कोपेनहेगन वो डूब जाएगी, वो पानी में डूब जाएगी, इसके लिए ये एक कृत्रिम द्वीप बना रहा है जिसका नाम क्या है, लिटेन होम। 2070 तक बनके तैयार होगा ये। अच्छा चलिए बताइए दुनिया का सबसे बड़ा सोलर ट्री ये कहाँ पे स्थापित किया गया है? तो याद रखना पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल के दुर्गापुरा में। बाकी इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? गुरुग्राम हरियाणा में। और ये पहला अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका हेडक्वार्टर आपको इंडिया में मिलेगा। इसके पहले महानिदेशक का नाम पता होना चाहिए जो अभी बने थे, क्या नाम है? अजय माथुर है। फिर बताइए भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आई ए सी वन का क्या नाम है? तो आंसर होगा I N S Vikrant. Actually में भी भारत के जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने आत्मनिर्भर भारत अभियान के हिस्से के रूप में निर्मित स्वदेशी विमान वाहक I N S Vikrant पर चल रहे कार्य की समीक्षा की थी। साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि इसे 2022 में कमीशन किया जा सकता है। देखो वैसे मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि भारत के पास अभी केवल एक ही विमान वाहक पोत है और उसे भी हमने रशिया से लिया था 2014 में, और उसका नाम है I N S Vikramaditya. और ये जो अब हम बना रहे हैं हमारा स्वदेशी विमान वाहक, इसका जो नाम है ये नौसेना के सेवा मुक्त प्रथम वाहक के नाम पर विक्रांत रखा गया है।
वो जो आईएनएस विक्रांत था वो हमने ब्रिटेन से लिया था 1957 में, जिसने 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान के छक्के छुड़ा दिए थे, लेकिन फिर उसे 1997 में रिटायर कर दिया गया। और फिर आपको याद होगा उसे मुंबई गेटवे ऑफ इंडिया के पास में तैरते हुए संग्रहालय के रूप में बदल दिया गया है और उसका भी नाम क्या रख दिया गया? आईएमएस विक्रांत, मतलब इंडियन म्यूजियम शिप। और अब फिर से आईएनएस विक्रांत आ रहा है, तो ध्यान रखना ये हमारा जो स्वदेशी विमान वाहक पोत होगा इसका नाम रखा है हमने आईएनएस विक्रांत। बाकी आईएनएस राजपूत भारत का पहला विध्वंसक जहाज डेस्ट्रॉयर था ये, अभी इसे डीकमीशन सेवा मुक्त कर दिया गया। और आईएनएस सह्याद्री याद होगा अभी आईएनएस सह्याद्री को फ्लीट अवार्ड फंक्शन 2021 में बेस्ट शिप का अवार्ड मिला था। वैसे हमारे नेवल चीफ कौन है? करमबीर सिंह है। और भारतीय नौसैनिक दिवस कब मनाते हैं हम? 4 दिसंबर को। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में देश का पहला रेबीज मुक्त राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा गोवा। तो गोवा के जो मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत, उन्होंने कहा कि पिछले 3 सालों से गोवा में रेबीज का एक भी मामला सामने नहीं आया, जिससे गोवा देश का पहला रेबीज फ्री स्टेट बन गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट का एक प्रोग्राम भी है मिशन रेबीज, जिसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है गोवा को रेबीज मुक्त बनाने में। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी है। और पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? तो मंडोवी नदी के किनारे। मुख्यमंत्री हो गए प्रमोद सावंत। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गवर्नर कौन बन गए हैं? अभी 8 नए राज्यों में गवर्नर बने हैं, याद रखना। वैसे इसका ट्रिकी वीडियो हम बना के अपलोड कर चुके, आपने वो देखा होगा तो इसका आंसर फटाक से कर दोगे। तो यहाँ पे गोवा में जो गवर्नर है वो कौन है? जो पहले मिजोरम के गवर्नर थे। तो पहले तो ये बताओ मिजोरम में नए गवर्नर कौन बन गए? मिजोरम में हमने याद किया था जोरू। जोरू पहले पति था, उससे पहले बाबू था, यानी कि हरि बाबू कंभमपति, ऐसे याद रख लो, कंभमपति को कंफर्म पति था, कंफर्म पति ये पहले बाबू था, तो हरि बाबू कंभमपति। और वहां पे श्रीधरन पिल्ले थे, वो पिल्ले आ गए गोवा में। देखो गोवा में आपको मोलेम नेशनल पार्क मिल जाएगा, भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी देखो रेबीज की बात है ना, रेबीज से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताता हूँ जो आपके अक्सर एग्जाम में रिपीट होते हैं। पहले तो यही बताओ, वर्ल्ड रेबीज डे कब मनाया जाता है? 28 सितंबर को। और इसकी थीम क्या थी? एंड रेबीज कोलेबोरेट वैक्सीनेट। अच्छा बताइए रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुइस पास्चर ने की थी। लेकिन, लेकिन याद रखना, दुनिया का पहला टीका खोजा गया था चेचक का, स्मॉल पॉक्स का। किसने खोजा था? एडवर्ड जेनर ने। अच्छा रेबीज जो है किस वायरस से होता है? रेहबडो वायरस से रेबीज होता है। और रेबीज में क्या होता है? पानी से डर लगता है। पानी से डर को ही क्या बोलते हैं? हाइड्रोफोबिया। फोबिया मतलब डर, हाइड्रो मतलब वाटर।
अच्छा, क्या आप मुझे बता सकते हो भारत का लक्ष्य क्या है टीबी को खत्म करने का करने का 2025 का है, और मलेरिया को खत्म करने का 2030 का है। बताइए टाटा पावर ने किस शहर में देश का सबसे बड़ा सोलर कारपोर्ट लगाया है? तो आंसर होगा पुणे में। अच्छा, कारपोर्ट क्या होता है? तो ये कारों के शेल्टर होते हैं इस तरह के, आप इमेज में देखिए, इस तरह से आपने देखा होगा, आपकी कार वगैरह आप खड़ी करते हो जिसके नीचे कार खड़ी होती है छाया में। तो अभी इस तरह का एक स्ट्रक्चर तैयार किया गया है जिसमें ऊपर तो सोलर प्लेट्स लगा दी गई ताकि बिजली बन सके, और पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर होगा उसके नीचे हम कार पार्किंग की तरह इस्तेमाल करेंगे उसे। तो एक चीज से दो काम हो गए, कार पार्किंग की कार पार्किंग भी हो गई और बिजली की बिजली भी मिल रही है। तो अभी टाटा मोटर ने देश का सबसे बड़ा सोलर कारपोर्ट लगाया है कहां पे? पुणे में जो टाटा मोटर कार प्लांट है वहां पे, और ये देश का सबसे बड़ा सोलर कारपोर्ट है। कैपेसिटी है इसकी, मतलब इससे जो बिजली बनेगी वो है 6.2 मेगावाट की कैपेसिटी है, मतलब हर साल 86.4 लाख किलोवाट की बिजली पैदा होगी यहाँ पे। और टाटा मोटर का लक्ष्य क्या है? जीरो कार्बन उत्सर्जन का 2039 का है। बाकी टाटा पावर का हेडक्वार्टर मुंबई में है, इसके सीईओ परवीर सिन्हा है। टाटा से कुछ याद आता है क्या आपको? एक इंडेक्स आया था, एक सूची आई थी अभी, सदी के शीर्ष परोपकारी लोगों की पहली सूची, उसमें टॉप पे थे टाटा समूह के संस्थापक जमशेदजी टाटा। चलिए आप तो ये बताइए देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सी बनी है? गुजरात की केवड़िया सिटी। और आपसे पूछा जाए दुनिया का सबसे बड़ा सोलर ट्री ये कहां पे स्थापित किया गया? तो दुर्गापुरा में, जो कि है पश्चिम बंगाल में। और अभी कौन सा देश पहला देश बना है जिसने अलाउ कर दिया है ड्राइवरलेस कारों को? तो याद रखना यूके ने। बताइए अभी हाल ही में जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया? तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, आंसर होगा राजस्थान। अच्छा, पहले तो ये क्लियर कर लो कि ये जीनोम सीक्वेंसिंग क्या है। तो एक तरह से आ, किसी भी वायरस का बायोडेटा ये होता है कि कोई वायरस कैसा है, किस तरह का दिखता है, मतलब इन सब की जानकारी जीनोम से मिलती है। और वायरस के बारे में जानने की जो विधि है उसको ही जीनोम सीक्वेंसिंग कहते हैं। और आपको बता दूं, इससे ही कोरोना के नए स्ट्रेन के बारे में पता चला था। तो क्या है जीनोम सीक्वेंसिंग, एक लाइन में बोलोगे तो वायरस के बारे में जानने की एक विधि है, एक प्रोसेस है। तो अब राज्य स्तर पर जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा उपलब्ध कराने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है। और इस सुविधा को जयपुर के एसएमएस मेडिकल कॉलेज में शुरू किया गया है। तो इससे वायरस के नए प्रकार के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकेगी। आपको याद होगा जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य भी कौन सा था? राजस्थान। अभी देश का बावनवा और राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व कौन सा बन गया? रामगढ़ विषधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो आपको मिलेगा राजस्थान के बूंदी में। और अभी राजस्थान ने ही चिरंजीवी योजना को भी शुरू किया था। याद रखना, सभी को स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराने वाला पहला राज्य राजस्थान ही है इसी चिरंजीवी योजना के अंतर्गत। यहीं पे आपको दो रामसर साइट भी मिल जाएंगी, एक सांबर झील है और एक केवलादेव नेशनल पार्क है।
फिर बताइए हाल ही में जारी स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में पहले स्थान पे कौन रहा है? तो आंसर होगा सूरत और इंदौर। तो देश के 100 सबसे स्मार्ट शहरों में गुजरात का तो सूरत और मध्य प्रदेश का इंदौर, ये दोनों टॉप पे रहे हैं। 2019 में बात करेंगे तो केवल सूरत अकेला टॉप था, और अगर राज्यों में बात करें तो उत्तर प्रदेश टॉप पे रहा है, सेकंड पे मध्य प्रदेश और तमिलनाडु तीसरे नंबर पे रहा है। और इनके अलावा आपको बता दूं इंदौर को इनोवेटिव आइडिया अवार्ड भी दिया गया है और अहमदाबाद को स्मार्ट सिटीज लीडरशिप अवार्ड भी मिला है। वैसे तो जो ये रैंकिंग है अलग अलग कैटेगरीज में आई है, जैसे कि शहरों में हमने बात कर ली है, सूरत और इंदौर टॉप पे रहा, ये याद रखना। स्टेट की कैटेगरी में उत्तर प्रदेश टॉप पे रहा, ये याद रखना। यूनियन टेरिटरीज की कैटेगरी में बात करेंगे तो चंडीगढ़ टॉप पे रहा है। और उन्हीं में से एक कैटेगरी थी कोविड इनोवेशन कैटेगरी, मतलब कोरोना महामारी के खिलाफ बेहतर और नए तरीके से काम करने के मामले में महाराष्ट्र से कल्याण और डोंबिवली और उत्तर प्रदेश के वाराणसी को संयुक्त विजेता घोषित किया गया। चलिए आप तो ये बताइए भारत का सोवा स्मार्ट सिटी कौन सा है? शिलोंग है। और एक मंत्रालय वाला क्वेश्चन हो जाए, हाँ बताइए फिर आप, housing and urban affairs minister, आवास व शहरी मामलों के मंत्री कौन है? तो वही हैं जो पहले थे, हरदीप सिंह पुरी। लेकिन इनके पास पहले नागरिक उड्डयन मंत्रालय था, वो अब ज्योतिरादित्य सिंधिया के पास चला गया। इनके पास एक नया मंत्रालय आ गया। बताइए कौन सा मंत्रालय आ गया इनके पास? कैसे याद किया था हमने? हर घर में जलेगा दीप, क्योंकि ये है हर दीप, पूरी पूरी रात जलेगा दीप, यो यो यो। <laughs> तो क्या हो गया? हर घर में जलेगा दीप, हर घर में जलेगा दीप। तो दीप कैसे जलता है? मतलब पेट्रोल डालना पड़ता है, फ्यूल डालना पड़ता है, तो पेट्रोल व नेचुरल गैस मंत्रालय इनके पास हो गया। इस तरह से याद कराता हमने, याद रहेंगे ये, मैं आपको रिवाइज इसीलिए बार बार कराऊंगा, Current affairs बार बार पढ़ने का यही फायदा है। एक बार मैंने आप लोगों को ट्रिक से याद तो करवा दिया, अब इस तरह से मैं रिवाइज करवाता रहूंगा ना तो आपका अच्छे से रिविजन होता रहेगा, कभी भूलोगे नहीं। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी किसे मंगोलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा आर के सभरवाल को। तो इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड के सीएमडी है ये आर के सभरवाल, और अभी इन्हीं को मंगोलिया के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार the order of polar star से सम्मानित किया गया है। तो मंगोलिया में पहली बार तेल रिफाइनरी की स्थापना में उनके द्वारा किए गए उत्कृष्ट योगदान के लिए मिला है उनको ये सम्मान। मंगोलिया, मंगोलिया की कैपिटल क्या होती है? उलन बतोर। मंगोलियाई तोगरोग यहाँ की करेंसी और प्रेसिडेंट है उखना खुरेलसुख। बाकी कृति करंत वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। डॉक्टर शकुंतला थिलस्टेड विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 जीता। मेघा राजगोपालन भारतीय मूल की पत्रकार हैं, 2021 का पुलित्जर पुरस्कार जीता इन्होंने।
फिर बताइए अभी किस भारतीय को 2021 के फुकुओका सम्मान के लिए चुना गया? तो आंसर होगा पी साईनाथ। तो ये प्रसिद्ध पत्रकार हैं पी साईनाथ, जिन्हें अभी 2021 के फुकुओका पुरस्कार के तीन प्राप्तकर्ताओं में से एक के रूप में चुना गया है। तो श्री साईनाथ को फुकुओका पुरस्कार का ग्रैंड प्राइज मिलेगा, जबकि अकादमी पुरस्कार जापान के प्रोफेसर किशिमोतो मियो को दिया जाएगा और कला और संस्कृति का पुरस्कार थाईलैंड की फिल्म निर्माता प्रबदा यून को दिया जाएगा। एक्चुअली में एशिया की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए ये फुकुओका पुरस्कार दिया जाता है। अच्छा, फुगाकू कंप्यूटर याद है आपको? फुगाकू सुपर कंप्यूटर, ये भी जापान का ही है। बाकी अमर्त्य सेन, अभी सोशल साइंस में स्पेन का सर्वोच्च पुरस्कार इनको मिला था, प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रियन अवार्ड कहते हैं उसको। अमर्त्य सेन भारत के पहले व्यक्ति हैं जिन्हें अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था 1998 में, और उसके एक साल बाद 1999 में भारत रत्न मिला था, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। अभी इन्होंने एक बुक भी लिखी है, चलो उस बुक का नाम मैं आपसे पूछना चाहूंगा, कौन सी बुक लिखी है इन्होंने? सी एन आर राव प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक है ये। इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 मिला था इन्हें, एनर्जी रिसर्च का नोबेल पुरस्कार इसको कहा जाता है। अनामिका हिंदी में साहित्य अकादमी अवार्ड जीता था, टोकरी में दिगंत थेरी गाथा नाम के उपन्यास के लिए। और अंग्रेजी का किसको मिला था? अरुंधति सुब्रमण्यम को मिला था, when God is a traveller के लिए। तो पी साईनाथ का नाम याद रखना। अच्छा, पी साईनाथ की एक फेमस बुक आपको बता रहा हूं, ध्यान रखना, everybody loves a good drought, याद रखना ये। फिर बताइए अभी हाल ही में भारत की किस मेट्रो को outstanding civil engineering achievement award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा दिल्ली मेट्रो। और क्यों मिला इसे? तो दिल्ली मेट्रो का सफर काफी सस्ता, काफी आरामदायक और गुणवत्ता युक्त परिवहन होने के कारण इसे यह अवार्ड मिला है, मतलब क्वालिटी के लिए मिला है। किसने दिया? Japan society of civil engineers ने। अच्छा, आप तो ये बताओ मेट्रो मैन ऑफ इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है? श्रीधरन को। और भारत की पहली मेट्रो कौन सी थी? कोलकाता मेट्रो, इंदिरा गांधी जी के समय चली थी 1984 में। और भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ये किस नदी के नीचे चलेगी? हुगली नदी के नीचे, कोलकाता में, वो भी यही है कोलकाता मेट्रो। और आपसे पूछा जाए भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कहाँ चली? दिल्ली में। अच्छा, क्या कोई मेट्रो रेलवे जोन में शामिल है? तो आंसर होगा यस, कोलकाता मेट्रो। इसे 2010 में रेलवे जोन का स्टेटस मिला था, सत्रहवां सेवनटीन्थ रेलवे जोन बना था। वैसे अभी 18 रेलवे जोन है, 18वां बन गया हमारा साउथ सेंट्रल रेलवे, जिसका मुख्यालय आपको मिलेगा विशाखापत्तनम में। फिर बताइए किसने द स्टार्टअप वाइफ नाम की जो बुक है उसको लिखा है? तो आंसर होगा तहमीमा अमन ने। तो द स्टार्टअप वाइफ नाम की बुक को तहमीमा अमन ने लिखा है। इस बुक में उन्होंने बताया है कि जो महिलाएं जिनकी शादी हो जाती है फिर वो कोई स्टार्टअप शुरू करती है तो उन्हें किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। बाकी doctor Krishna Saxena my joys and sorrows as a mother of special child नाम की बुक को लिखा था। Tahira Kashyap Khurana the seven sins of being a mother नाम की बुक को लिखा। शरण कुमार लिम्बाले, अभी तीसवां सरस्वती सम्मान मिला था इनके मराठी उपन्यास सनातन के लिए। अगर शरद पगारे के बारे में आपसे पूछा जाएगा तो याद रखना इकतीसवां व्यास सम्मान मिला था उन्हें उनके उपन्यास पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए। और मोहन कृष्ण बोहरा तीसवां बिहारी पुरस्कार जीता था इन्होंने अपने उपन्यास तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए। तो ये तीनों नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार मैं आपको रिवाइज कराता रहूंगा, सुन सुन के याद हो जाएगा आपको। फिर बताइए अभी किसने it is a wonderful life नाम की बुक को लिखा है? तो आंसर होगा रस्किन बॉन्ड ने। तो अभी भारतीय ब्रिटिश लेखक हैं रस्किन बॉन्ड, उन्होंने अपनी नई बुक लॉन्च की है जिसका नाम है it is a wonderful life. Ruskin Bond इन्हें पद्म श्री और पद्म भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। इनका पहला नॉवेल का नाम क्या है? रूम ऑन द रूफ। तो अमर्त्य सेन, याद रखना ये पहले भारतीय व्यक्ति है जिन्हें अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। कब मिला था? 1998 में मिला था। उसके जस्ट एक साल बाद भारत रत्न, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी इनको मिल चुका है, 1999 में मिला था। अभी इन्होंने एक बुक लिखी है होम इन द वर्ल्ड नाम से। बाकी रवि शास्त्री, अभी इन्होंने पहली बुक लिखी थी अपनी star gazing the players in my life नाम से। सलमान रुश्दी की बात करेंगे, लैंग्वेजेस ऑफ ट्रुथ ऐसे नाम की बुक को लिखा। ये तीनों नाम मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, इस तरह के नाम एग्जाम में पूछे जाते हैं तो इनको याद रखना भैया आप। बताइए अभी हाल ही में किसने policy makers journal from New Delhi to Washington DC नाम की बुक को लिखा है? तो आंसर होगा कौशिक बसु ने। तो ये जो बुक है उनके सात वर्षों के पाठ्यक्रम को दर्शाती है, क्योंकि वह पहले भारत में भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार थे, उसके बाद में वर्ल्ड बैंक में ये चीफ इकोनॉमिस्ट बन गए, इसीलिए बुक का नाम है देखो इनका क्या, Delhi to Washington DC. Washington DC में आपको वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा। अच्छा, अवतार सिंह भसीन अभी नेहरू तिब्बत और चीन नाम की बुक को लिखा था। जुम्पा लाहिड़ी वेयर अबाउट नाम की बुक को लिखा और देवीर सिंह भंडारी Yuva Bharat the heroes of India नाम की बुक को लिखा। फिर बताइए अभी हाल ही में Kashmiri century portrait of a society in flux नाम की बुक को किसने लिखा है? खेमलता वाखलू ने। खेमलता वाखलू की ये नई बुक है जिसका नाम है Kashmiri century portrait of a society in flux. बाकी Salman Rushdie languages of truth नाम की बुक को लिखा। इंदिरा नूई पेप्सिको की पूर्व सीईओ है ये, my life in full work family and our future नाम की बुक को लिखा। Tahira Kashyap Khurana the seven sins of being a mother नाम की बुक को लिखा।
बताइए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है, उनका नाम क्या है? के के वेणुगोपाल है। भारत के अटॉर्नी जनरल है ये के के वेणुगोपाल। अटॉर्नी जनरल कौन होते हैं? सरकार का सबसे बड़ा वकील होता है ये, और अभी इनका कार्यकाल एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कौन से नंबर के अटॉर्नी जनरल है ये भारत के? पंद्रहवें नंबर के। इनसे पहले कौन थे? चौदहवें नंबर के मुकुल रोहतगी थे। और इनके बारे में आपको संविधान के किस अनुच्छेद में जानने को मिलेगा? अनुच्छेद 76 में। अच्छा, यूएसए के अटॉर्नी जनरल कौन बने थे अभी? मेरिक गारलैंड। और उनको असिस्ट करेगी कौन? वनीता गुप्ता। ये भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक है वनीता गुप्ता। बाकी Girish Chandra Murmu comptroller and auditor general है हमारे चौदहवें नंबर के। N V Ramana chief justice of India बने 48 नंबर के। और अनूप चंद्र चुनाव आयुक्त बने हैं ये इलेक्शन कमिश्नर। वैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? सुशील चंद्रा है चौबीसवें नंबर के। बताइए किसे केंद्रीय सतर्कता आयुक्त चीफ विजिलेंस कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सुरेश एन पटेल को। अब देखो 1964 में एक समिति बनी थी, संथानम समिति, और इस समिति ने कहा था कि भ्रष्टाचार को रोकने के लिए एक आयोग बनना चाहिए, एक संस्था बननी चाहिए, और उसी आयोग का नाम क्या रखा गया? केंद्रीय सतर्कता आयोग, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। इसमें एक अध्यक्ष होता है यानी कि केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जिसे आप बोलते हो, दो होते हैं सतर्कता आयुक्त, विजिलेंस कमिश्नर। तो अभी तक जो आपके सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर थे वो थे संजय कोठारी, लेकिन अभी वो रिटायर्ड हो गए हैं। और दो विजिलेंस कमिश्नर यानी कि दो सतर्कता आयुक्त में से एक थे सुरेश एन पटेल और एक का तो पद खाली है। तो ये जो सुरेश एन पटेल है इन्हीं को कार्यवाहक यानी कि एक्टिंग केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बनाया गया है, यानी कि कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त इनको बनाया गया है जब तक कि कोई परमानेंट नहीं आ जाता। ये पिक्चर है, ये ध्यान रखना। नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट करते हैं। बाकी यशवर्धन सिन्हा की बात करेंगे, मुख्य सूचना आयुक्त हैं, chief information commissioner. Sushil Chandra की बात करेंगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने मुख्य चुनाव आयुक्त चौबीसवें नंबर के। सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के डायरेक्टर बने थे। एनवी रमन्ना याद रखना, ये हमारे नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है 48 नंबर के। बाकी के के वेणुगोपाल हमने देखे अटॉर्नी जनरल है, और याद रखना इनके नाम भी। फिर बताइए हाल ही में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के नए चेयरमैन कौन बन गए? तो आंसर होगा मिनेश शाह। तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं ये मिनेश शाह, और इन्होंने किनकी जगह ली है? वर्षा जोशी की जगह ली है। तो एक्चुअली में मिनेश शाह को एडिशनल चार्जेस मिला है, अतिरिक्त प्रभार में, अतिरिक्त प्रभार मिला है, छह महीने के लिए बने रहेंगे ये चेयरमैन। बाकी उज्ज्वला सिंघानिया ये फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंट बनी है थर्टी एट नंबर की।
अरुण कुमार मिश्रा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन। और रंजीत सिंह डिसाले 2020 में ग्लोबल टीचर पीस प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय थे ये। अभी विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार भी ये बन गए हैं। फिर बताइए अभी सीबीआई के विशेष निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा प्रवीण सिन्हा को। मतलब सीबीआई के स्पेशल डायरेक्टर ये बने हैं। वैसे डायरेक्टर के बारे में तो आप जानते ही हो, सीबीआई में डायरेक्टर जो होता है वो सबसे बड़ा पद होता है। सीबीआई में डायरेक्टर के बाद जो सबसे बड़ा पद होता है वो है स्पेशल डायरेक्टर का, वो अब बन गए प्रवीण सिन्हा। वैसे डायरेक्टर भी अभी बने थे कौन? सुबोध कुमार जायसवाल। बाकी एम ए गणपति ये नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के डायरेक्टर जनरल बने और Vikas Singh supreme court bar association के नए अध्यक्ष बने। सीबीआई मतलब सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जिसकी स्थापना होती है 1963 में। और अगर आपसे पूछा जाए इसके पहले डायरेक्टर का नाम क्या है तो डीपी कोहली। और याद रखना ये पहले तो गृह मंत्रालय के अधीन आता था, वर्तमान में ये कार्मिक और लोक शिकायत मंत्रालय के अंदर आता है, department of personnel and training. बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में जारी क्यूएस एमबीए रैंकिंग 2021 में भारत में कौन सा संस्थान टॉप पे रहा? तो आंसर होगा आईआईएम बेंगलुरु। तो अभी क्यूएस एमबीए रैंकिंग 2021 आई और इसमें भारत में आईआईएम बेंगलुरु टॉप पे रहा है और ये टॉप 100 की लिस्ट में एकमात्र भारतीय संस्थान है आईआईएम बेंगलुरु। और देखो अगर बात करें वर्ल्ड में कौन सी रैंक मिली है इसे, तो 39 नंबर पे रहा है, एशिया में 10वें स्थान पे रहा है। इस लिस्ट में टॉप पे कौन है? एचईसी पेरिस, ये फ्रांस की यूनिवर्सिटी है। इसी तरह से आपको याद होगा अभी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 आई थी, उसमें आपको याद होगा रिसर्च की कैटेगरी में आईआईएससी बेंगलुरु पूरे वर्ल्ड में टॉप पे रहा था, तो वो भी याद रखना। अच्छा देखो शिक्षा की बात हो रही है ना, तो पहला प्रश्न तो आप ये बताओ कि हमारे नए शिक्षा मंत्री कौन बन गए हैं। मैंने एक लाइन याद करवाई थी आपको, शिक्षा ही धर्म है। सब ट्रिक व्रिक को गोली मारो, एक मंत्र याद कर लो, शिक्षा ही धर्म है। वर्तमान में आपका धर्म क्या है? शिक्षा ग्रहण करना, अच्छे से पढ़ाई करना, यही आपका धर्म है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षा मंत्री कौन है? धर्म यानी कि धर्मेंद्र प्रधान है। बाकी अगर आपसे पूछा जाए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को किस समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था? कस्तूरी रंगन समिति। और किस राज्य ने सबसे पहले नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू किया तो बताओ? हिमाचल प्रदेश ने, याद रखना इसे। तो गाइज लीजिए इसी सेशन के साथ आपके जून के सारे पार्ट आपके कंप्लीट हो चुके हैं और अभी तक की सारी Quiz भी आपकी अपलोड कर दी जा चुकी है आपकी Crack EXAM एप्लीकेशन पे, तो वहां जाकर के इन सभी क्वेश्चन की अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और हमेशा की तरह एक बार फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर सेशन अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो प्लीज इन वीडियोस की हेल्प जरूर करें।
इन्हें बिल्कुल भी रेस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है। जो आपके वीकली वीडियोस हो गए, मंथली वीडियोस हो गए, मतलब daily current affairs वाले में तो व्यूज़ कम आते ही हैं, लेकिन इन वीकली वालों को भी अगर आपका सपोर्ट नहीं मिलेगा, ये बाकी जो एक्स्ट्रा वीडियोस आ रहे हैं इन्हें आपका सपोर्ट नहीं मिलेगा, आप पसंद कर रहे हो फिर भी सपोर्ट नहीं करोगे, तो फिर इसीलिए इन्हें कंटिन्यू रखने का मन नहीं करता है, क्योंकि मेहनत बहुत लगती है और मेहनत लगती है, आउटपुट नहीं मिलता है तो फिर कैसे काम करने की इच्छा होगी। एक मोटिवेशन चाहिए होता है किसी भी काम को करने के लिए। इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे व्हाट्सएप स्टेटस आप लगाते हो तो वहां पे जो भी आपको अच्छा वीडियो लगता है उसका लिंक लगा दो, एक आध एक आध फोटो लगा दो, इतना तो आप कर सकते हो, इसमें आपका कोई पैसा भी नहीं लग रहा है। अगर वीडियोस को आप सपोर्ट करोगे तो इन्हें कंटिन्यू रखने में हमें भी मजा आएगा।